नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कंचन भारद्वाज और आप देख रहे हैं Jeevan Kosh, जहां होती है आपकी और हमारी सेहत की बात। आज सेहत की बात में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी जड़ी बूटी जिसके बारे में आप जानते हैं लेकिन इसके फ़ायदों से शायद अनजान हैं। ये देखिए, ये जो जड़ी बूटी है इसको कमरकस कहते हैं। देखिए दोस्तों, ये एक ऐसी जड़ी बूटी है जिसमें अच्छी खासी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होता है जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। कमरकस का आयुर्वेद में काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट एक स्थान जिसे बोलते हैं वो है। दरअसल ये पलास या टेसू के नाम से जाना जाता है। कमरकस को फल, फूल, पत्ती महिलाओं के लिए ही नहीं, ये पुरुषों के लिए भी उतनी ही फ़ायदेमंद है जितनी महिलाओं के लिए। आपने देखा होगा कि डिलीवरी के बाद अक्सर महिलाओं को kamarkas ke ladoo दिए जाते हैं, यानी कि जो लड्डू बनाते हैं, जो पंजीरी बनाते हैं, उसमें मेन इंग्रेडिएंट जो होता है वो कमरकस। और इसको कमरकस भी इसलिए बोला जाता है कि ये हमारे शरीर को ताकत देता है। हमारी जो डिलीवरी के बाद जो कमर में दर्द होता है, मेन ये उसके लिए इंग्रेडिएंट है। ये कमर का दर्द, पीठ का दर्द, पूरे शरीर का दर्द दूर कर, दूर करता है। तो चलिए आज कमरकस के बारे में कुछ जानते हैं, इसके फायदे क्या हैं, इसकी तासीर क्या है और अगर हम इसे अपनी डाइट में शामिल करें तो क्या कुछ बातें ध्यान में रखें। कमरकस पहला फायदेमंद है उन लोगों के लिए जिनको कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है। कोलेस्ट्रॉल एक ऐसी प्रॉब्लम है जो अक्सर हृदय यानी कि हार्ट संबंधी बीमारियों को न्योता देती है। ऐसे में आपको कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करना ज़रूरी है। अब आप कोलेस्ट्रॉल के लिए अगर आपको है तो आप कमरकस को कैसे अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। देखिए, जो लड्डू बनते हैं जिसे गोंद के लड्डू कहा जाता है, उसमें कमरकस एक मेन इंग्रेडिएंट होता है, लेकिन लड्डू में घी पड़ता है जो कि कोलेस्ट्रॉल के पेशेंट के लिए अच्छा नहीं होता। ऐसे में आप घी को स्किप कर दीजिए, आप उसमें गुड़ डाल सकते हैं, नहीं तो आप सीधा पंजीरी के तौर पर भी उसको ले सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको घी उसमें स्किप करना है। दूसरा तरीका है कि आप कमरकस का पानी पी सकते हैं। ये कैसे? आधे लीटर पानी में आधा चम्मच आपको कमरकस डालना है, उसको उबालना है, उसको छानना है और आपको पी लेना है। लेकिन आपको ध्यान ये रखना है, आपको ये एक दिन छोड़ के एक दिन करना है और ज़्यादा लंबे टाइम तक इसको नहीं करना। जो हम आपको ये होम रेमेडी बता रहे हैं इसको ज़्यादा टाइम तक नहीं करना। क्यों? क्योंकि इसकी तासीर हल्की सी गर्म होती है जो कि बीपी को ट्रिगर कर सकती है। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि इसको लंबे टाइम तक नहीं करना। और अगर आपको बीपी की ज़्यादा प्रॉब्लम है तो एक बार आप डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लें। ये डायबिटीज़ पेशेंट के लिए बहुत अच्छी है। इसके सेवन से कुछ घंटों बाद ही आपकी ब्लड जो शुगर होती, ब्लड शुगर होता है उसका लेवल बहुत कंट्रोल में आ सकता है। कैसे? आप इसे बिना चीनी बिना गुड़ के लड्डू बना के खा सकते हैं। साथ ही पंजीरी भी इसकी बन सकती है। अगर आप पानी पीना चाहें तो पानी भी पी सकते हैं, ऐसा कुछ ऐसा जिसमें टेस्ट नहीं होता तो ना ये कड़वा लगेगा ना ये मीठा लगेगा। अगर आपको थोड़ा सा अपना इसमें स्वाद देखना है तो आप इसमें हल्की सी हनी, प्योर हनी मिला सकते हैं, नहीं तो गुड़, अगर आप प्योर गुड़ है तो वो मिला सकते हैं। तीसरी चीज़ है, जिन लोगों में सूजन की समस्या अक्सर रहती है उनके लिए कमरकस बहुत फायदेमंद है। हालांकि इस समस्या में कमरकस के फायदे पर और अधिक स्टडी हो रही है, लेकिन देखा गया है कि जिन लोगों को सूजन है वो लोग कमरकस जिन लोगों ने लिया है उसमें फ़ायदा उनको किया है। जिन लोगों के शरीर में अक्सर दर्द रहता है, ज़्यादा चलने से वो पेन किलर पे भी डिपेंड हो जाते हैं। ज़्यादा चल रहे हैं आज दर्द हो गया, ज़्यादा काम कर लिया तो दर्द हो गया, या ज़्यादा पैर देर लटक गए तो दर्द हो गया। तो इस तरह से अगर आपके शरीर में दर्द रहता है तो ऐसे में कमरकस एक रामबाण इलाज है। जी हाँ, कमरकस को बोला नाम ही इसलिए दिया गया है कि कमर को कस के रखे, जी, यानी कि आपके दर्द को खत्म कर दे हैं। और ये सर्दी गर्मी का कोई खेल नहीं होता, आप सर्दी में भी ले सकते हैं और सर्दी में तो लेते ही हैं, गर्मी में भी ले सकते हैं, बशर्ते आप उसकी क्वांटिटी थोड़ी सी कम कर दीजिए। इसके अलावा दोस्तों, अक्सर महिलाओं को कमरकस तब दिया जाता है जब उनकी डिलीवरी हो जाती है, उनको लड्डू के फॉर्म में या फिर उनको पंजीरी के फॉर्म में दिया जाता है। कई महिलाओं को इसका पानी भी दिया जाता है। क्यों? क्योंकि देखिए, जिन महिलाओं की डिलीवरी होती है नॉर्मल, अक्सर नॉर्मल डिलीवरी की बात करती हूँ, उनकी पेल्विक की पेल्विक मसल्स जो होती है बहुत कमज़ोर हो जाती है। उसको मजबूत बनाने के लिए, साथ ही शरीर को मजबूत बनाने के लिए उनको लड्डू के फॉर्म में कमरकस दिया जाता है। और कमरकस जो होता है उसमें इंग्रेडिएंट इंग्रेडिएंट होता है उसका, उसमें ड्राई फ्रूट डलते हैं, उसमें घी डलता है, ना जाने उसमें क्या क्या चीज़ें ऐसी डलती हैं जो महिलाओं को दोबारा खड़ा कर सके, महिलाओं को स्ट्रॉन्ग मस, मसल्स उनकी स्ट्रॉन्ग बना सके, हड्डियां मजबूत कर सके, तो उसमें कमरकस का भी यूज़ होता है। अब कमरकस आप खांसी, जुकाम या सिर दर्द हो तो उसके लिए भी यूज़ कर सकते हैं। कैसे? क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि एक अच्छी प्रॉपर्टी है आपको नॉर्मल फ्लू से बचाने के लिए। अगर दोस्तों आपको वैसे कहते हैं अस्थमा की अगर बीमारी है, ऐसा कहा जाता है आयुर्वेद में, तो आप कमरकस का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाएगी, लेकिन हाँ, आप इस बीमारी को कंट्रोल में कर पाएंगे। दोस्तों, इम्यूनिटी के सिवा ये अर्थराइटिस पेशेंट के लिए भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। दरअसल कमरकस हड्डियों को न्यूट्रिएंट यानी पोषण प्रदान करके उन्हें मजबूत बनाता है, बोन डीमिनरलाइजेशन को रोकता है और फ्रैक्चर की संभावना को भी कम करता है। साथ ही इसके एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण जो होते हैं वो जोड़ों में आई सूजन, अकड़न और दर्द को कम करते हैं। तो देखिए कितनी काम की चीज़ है।
और दोस्तों, त्वचा के लिए भी बहुत सा बहुत उपयोगी है। दरअसल इसको अगर हम खाते हैं ये ब्लड प्यूरिफाई करता है और त्वचा के जैसे फोड़े, फुंसी, एक्जिमा, खुजली, दांत, कितनी चीज़ें होती हैं, उसको ये बहुत हद तक कंट्रोल करता है। आप पता है क्या कर सकते हैं इससे? आप इसके बीज जो होते हैं वो आयुर्वेदिक स्टोर पे बहुत आसानी से उपलब्ध हैं। आप उसको पीसें, उसमें कुछ ना मिलाएं और उनको फोड़े फुंसी जहाँ हुए हैं या आपको रैशेज हुए हैं वहाँ पर आप लगा लें। देखिएगा आपको कितनी जल्दी फ़र्क महसूस होगा। दोस्तों, जहाँ पर कमरकस के इतने फ़ायदे हैं तो नुकसान भी आप जान लीजिए। दरअसल जो हार्ट पेशेंट है, सीवियर हार्ट पेशेंट है या किडनी के पेशेंट है, जिनको बहुत ही एक बहुत स्किन सेंसिटिव होती है ना, जिनकी स्किन मतलब आप छूने भर से हो उनको दिक्कत हो जाए, तो ऐसे लोगों को ये चीज़ अपनी डाइट में शामिल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर ज़रूर पूछनी चाहिए। बाकी इसके फ़ायदे तो बहुत हैं, जैसा कि हमने आपको बताया, तासीर गर्म है तो थोड़े बीपी के पेशेंट और हार्ट पेशेंट एक बार डॉक्टरी सलाह लेकर ही इसे अपनी डाइट में शामिल करें। इसी तरह के वीडियोस जो हैं जो आपको हेल्दी बनाएंगे वो हम आपके लिए लाते रहेंगे, लेकिन उसके लिए आपको चैनल तो सब्सक्राइब करना पड़ेगा। फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।